ये 2020 का मामला था जिसमें कि किशनगंज में मैं तत्कालीन पुलिस अधीक्षक वहाँ पर था। वहाँ पर एक सामूहिक बलात्कार की घटना हुई थी 2019 साल में, जिसमें सभी सात आरोपियों को तत्काल गिरफ्तार कर करके उस पर वैज्ञानिक तरीके से अनुसंधान करके आठ महीने के अंदर में हम लोगों ने सजा करवाई वास। साथ ही पीड़िता के लिए पुनर्वासन और उसको मुआवजा वगैरह भी दिलवाया गया था। तो इस अनुसंधान के लिए जो है ये पदक दिया गया है।
मंगलवार को Patna स्थित Bihar Police मुख्यालय में Muzaffarpur के Rail SP Dr. Kumar Ashish को गृह मंत्री सर्वोत्कृष्ट अनुसंधान पदक से नवाजा गया। पदक Bihar Police के डीजीपी आर एस भट्टी के हाथों दिया गया। बताया गया कि यह Bihar का पहला गृह मंत्री अनुसंधान पदक है। Muzaffarpur Now से बातचीत के दौरान rail SP IPS doctor Kumar Ashish ने बताया कि 2019 में जब वे किशनगंज में एसपी थे, तब कोढ़ोबारी में सामूहिक दुष्कर्म की घटना हुई थी। इस मामले में सात आरोपितों को उनके नेतृत्व में गिरफ्तार किया गया। उस समय चार्जशीट दाखिल कर आठ महीने में Speedy Trial चलवाकर आरोपितों को आजीवन कारावास की सजा दिलवाई। इस मामले में सभी सात आरोपियों को मात्र 30 घंटे के भीतर गिरफ्तार करने के बाद आठ महीने के अंदर आजीवन कारावास की सजा दिलाने को लेकर यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। This news is brought you by Himalayan International Residential School.
Ji sir बताया जाए आपको Bihar के डीजीपी आर एस भट्टी सर के द्वारा अवार्ड दिया गया है, क्या कुछ था और कैसे क्या?
ये 2020 का मामला था जिसमें कि किशनगंज में मैं तत्कालीन पुलिस अधीक्षक वहाँ पर था। वहाँ पर एक सामूहिक बलात्कार की घटना हुई थी 2019 के साल में, जिसमें सभी सात आरोपियों को तत्काल गिरफ्तार कर करके उस पर वैज्ञानिक तरीके से अनुसंधान करके आठ महीने के अंदर में हम लोगों ने सज़ा करवाई आजीवन कारावास। साथ ही पीड़िता के लिए पुनर्वासन और उसको मुआवजा वगैरह भी दिलवाया गया था। तो इस अनुसंधान के लिए जो है ये पदक दिया गया है।
सर रेल पाठशाला जो आपने इसका अभियान चलाया, कब और कैसे मन में आया सर, और ये इसमें कामयाबी कहाँ तक मिली है सर अभी तक?
रेल पुलिस पाठशाला एक सामुदायिक पुलिसिंग के तहत एक व्यवस्था की गई है, जिसमें कि रेलवे स्टेशन और उसके कैंपस में भटकने वाले जो बच्चे हैं, ज़रूरतमंद और लाचार बच्चे हैं, जो किसी कारणवश स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, शिक्षा से वंचित हैं, उन सभी को जीआरपी के माध्यम से हम लोग वहाँ पर एकत्रित कर करके दिन में दो घंटे की क्लास ली जाती है उनकी, जिसमें उनको पढ़ने लिखने की बेसिक चीज़ों के बारे में बताया जाता है, स्कूली कलम, किताबें, कॉपी भी दी जाती है और लगातार ये क्लासेस चल रही है। इसमें सफलताएँ अभी तक काफ़ी मिली हैं। अभी तक पाँच जगहों पर यह कार्यरत हो चुका है। लेटेस्ट अभी हम लोगों ने दरभंगा में ये खोला है, जहाँ हर एक जगह कम से कम तीस तीस बच्चे के आसपास हैं। तो करीब पौने दो सौ बच्चे जो हैं अभी पाँच जगहों पर Muzaffarpur, समस्तीपुर, दरभंगा, रक्सौल और बेतिया, ये पाँच जगहों पर जो है हम लोग करीब डेढ़ सौ से पौने दो सौ बच्चों को जो है प्रतिदिन शिक्षा के माध्यम से जोड़ रहे हैं ताकि भविष्य में चलकर अपराध की दुनिया में न जुड़े और समाज के लिए, देश के लिए कुछ अच्छा कर सकें।
सर, प्रशासनिक कार्य करते हुए भी सामाजिक कार्य में आए हैं, तो ये प्रेरणा कैसे और कब मिला सर इस?
देखिए, मैं Bihar का रहने वाला हूँ और Bihar में क्या-क्या परेशानियाँ हैं उससे मैं बचपन से वाकिफ़ रहा हूँ। तो मुझे लगता है कि हम लोग चाहे वो अधिकारी हों, चाहे वो समाज सेवा कर रहे हों, जो भी हो, जिस स्तर पर भी जो भी जो कर सकता है उसे सामने आना चाहिए। और ये प्रयास तो सामुदायिक पुलिसिंग के तहत प्रिवेंटिव पुलिसिंग का एक प्रयास है, जिसमें कि बच्चे आगे चलकर अपराध ना करें, अपराध की दुनिया में ना प्रवेश कर सकें। उनको अच्छा नागरिक बनाने के लिए अगर अभी से हम लोग ध्यान दें तो एक अच्छा कदम होगा। और मुझे लगता है कि इसमें अगर हम लोग पाँच दस बच्चों को भी अच्छा नागरिक बना पाए तो इसमें इस मिशन की सार्थकता होगी।
Bihar में सम, प्रशासनिक कार्य करते हुए भी सबसे सबसे महत्वपूर्ण जो चुनौती है आपको कौन सा लगता है सर कार्य करने?
कि विधि व्यवस्था को बनाए रखना एक बहुत बड़ी चुनौती है। वो हर जगह जो है हर समय हम लोग के सामने ये चुनौती रहती है। और रेलवे पुलिस अधीक्षक होने के नाते यात्रियों के जान माल की सुरक्षा भी हमारा दायित्व है। और ये एरिया काफ़ी बड़ा है जिसमें तेरह रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट आते हैं। तो इन सभी जगहों पर जो जो स्टेशनों पर रेलवे यात्री गुजरते हैं उन सब के जान माल की सुरक्षा करना भी अभी एक बड़ा चुनौती है, जिसमें हम लोग लगातार अच्छा काम कर रहे हैं और हर दिन बढ़िया इसमें जो है अचीवमेंट होती है। कुछ लोग पकड़े जा रहे हैं, कई जगहों पर आ, से, सेवाओं में बेहतरी हुई है और एस्कॉर्ट पार्टियों की भी सुविधा दी गई है। इसके अलावा हम लोग सामुदायिक पुलिसिंग भी कर रहे हैं और जो जो पुलिस मुख्यालय के निर्देश हैं उसका अनुपालन किया जा रहा है।
Thank you sir.